श्कार दोश्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने चैनल इंक्रेडिबल इस्ट्री विद आरपी में हैं काफी लोगों की डिमांड थी सरा आप गड़ित की पैड़ोगोजी के कुछ शुगस्यंस बताएं तो चलिए मैं गड़ित की पैड़ोगोजी स्टार्ट कर रहा हूं तो पहले आज हम पढ़ेंगे गड़ित सिच्छन विदियों के प्रकार ठीक है वन बाई वन करके सारी चीजे देखेंगे, परिसान होने की ज़रा से भी जरूरत नहीं है आप अच्छे से एक एक करके देखिए, आपको सारी चीजे सॉझ में आ जाएंगे तो गडित में कौन-कौन से सिच्छन विदियां होती है और कौन-कौन से हमारे लिए important है और कौन-कौन से हमें पढ़ने चाहिए इस सारी चीज़ों के बारे में हम बात करेंगे अते पहली है दोस्तों आगमन विदी को हम लोग इन्डैक्टिव मेंथेड बोलते हैं दूसरा होती है निगमन विदी इसकौन-टिडदक्ट वह पहते हैं थीजोंतीय है दोस्तों वह ती आपकी fluctuation बदी यानि अनलाटिकल मैथड अचाहथी संसलेशन बेदेश संसेटीट मैथर । होती है अपकी praeak शाला बिदी लेबरेटरी मैथेड और फिर वी propos अन्युत भी प्र प्रयोजना बीदी गो प्रोजेक्ट method बोलते हैं next ninth व्यक्षान विदी इसको lecture method बोलते हैं विचार विमर्ष विदी को discussion method बोलते हैं ठीक है इसके बाद आगे आ जाते हैं आगमन विदी की बारे में बात करते हैं ठीक है आगमन विदी क्या होती है inductive method इसके अंतर के सारी चीज़ें देखेंगे इसमें किन-किन चीज़ों को महतो दिया जाता है तो इस विदी में प्रत्यच अनुभवों उधारणों तथा प्रयोगों का अध्यान कर नियम निकाले जाते हैं तथा ग्यात तथ्यों के आदार पर उचित सूजबूच से निय इनदेर पत्यान बनेना ले जाता है यानि आपको एक चीज़ प्रता होने चाहिए कि आप ग्यात्त होने चाहिए यानि जो चीजें आपको पता है से घ्यात है उनहीं के आदार पर आप सुझभूच करकर निOYने लेते हैं इसमें सिक्षक्षात्रों का अध्यन किया जाता है अब इसके अंतर देख लेते हैं कैसे प्रत्यच्छ से प्रमाल की और ध्यान दिया जाता है श्थूल से सूच्म की और विशिष्ट से सामान की और यह बहुत ज्यादा इंपोर्टेट्ट है आप इसे पूचा जाता है प्रतियच्छ से प्रमाड की और किस विधी में होता है तो आपको बताना है आग मन्विधी यह नहीं इनवाट है इस तूल से सूच में की और किसम Catholic में होता है तो भी आपको वहीं तरना है इंडेक्टिव मेथेट विशिष्ट समाने के वो तब यह आपको इंडेक्टिव मेथेट ठीक है चलिए आगे बात करता हूं फिर इसके बाद होता है आगमन विदी में पर्यूक्त चरण तो आगमन विदी में कौन-कौन से प्रमुक्त चरण होते हैं स्टेप्स इंडेक्टिव मेथेट स्टाट करते हैं सरु फथम हम एक उधारण प्रस्थत करते हैं तो आगमन विदी में क्या हुआ सबसे पहले एक्जामपल लेते हैं द्यान दिज्याइब का निरिख्षण किया जाता है उसका पहले अप्जिर्वेशन करते हैं थर्ड उस उधारण नियम का परिच्छन करके उसका सत्यापन किया जाता है टेस्टिक वेरिफिकेशन करते हैं ठीक है तो अब आप समझ गए अब मैं आपको ये भी बता दे रहा हूं एक एक ही वीडियो में आपको सब कुछ मिल जाएगा अब बता रहा हूं आपको आगमन विदी के गुण ठीक कर बालकों से मूर्त उधारणों से समान नियम निकल वाए जाते हैं जिससे बालकों में जिग्यासा बनी रहती है दूसरा पॉइंट हो कि आपका तीसरा है स्वैम से अधिगम करने के करण अधिगम इस्थाई रहता है ठीक बालक स्वैम ही समस्या का निवारण अपने ताइम जदा लेती है इसके बाद है अधिक परिष्च्रम की और सूज्च किया वसकता होती है इसमें आपको हाड़ वर्क जानदा करना होता है और आपको अपने intellectual level का भी जदा यूज़ करना होता है इसके बाद है एक तरह से अपूर्ण विदी एक तरह से कह सकते हो यह अपूर्ण विदी है क्योंकि खोजे गए नियमों तत्यों की जाच के लिए निगमन विदी के जरूरत होती है बालग यदि किसी असुद नियम की प्राप्ति कर ले तो उसे सत्य को प्राप्ति करने में अधिक स्रमवा समय की जरूरत होती है तो इस तरह से चार पॉइंट से आपने देख लिए ठीक है अब बात करूँगा मैं निगमन विदी उन्सक्वास चाहिता है ईए πयो अगर वो सिच्छड से समबनत है तो उसमें हन्ड़िष परसंट ये सारी विदिया पूची ही जाती हैं तो इस विदी में क्या होता है इस विदी में पहले से स्थापित नियमों वह सूत्रों का प्रयोग करके अध्यापक शात्रों को समस्या का समधान करना जिखाते हैं ठीक है अब इसमें क्या होता है चलिए नियम से उदारन की और होता है जश्ट आपका ज निगमन विदी के क्या क्या गुन होते हैं ठीक है प्रोपर्टीज ओफ इंड़क्टिव डिड़क्टिव मेथड के तो यह एक सरल और सुविदाजनक विदी है इसमरार सकती के विकास में वसायक है देखिए आप से पूचा यही जाता है ठीक है मैं आपको बता दे रहा हूं पूचा इसी जाता है कि समान से विष्टिच के और कौन से विदी चलती है सोच में से श्थूल के और कौन से चलती है प्रमार से प्रत्यच के और कौन से चलती है पूचा आप से यही जाएगा लेकिन फिर भी जानकारी के लिए आपको यह याद रखना जरूरी है संचिप और कलपना सक्तिका विकास वादित होता है इसमें रटा हुआ ग्यान इस्थाई नहीं रह पाता है ठीक है इसके बात बात करते हैं छोटी कक्षाओं के लिए सर्फथा अनप्युक्त विदी है ये ठीक तो अब इस तरह से मैंने इसमें दो विदियां बताई आज आगमन विदियां होती है गडित की वह भी मैंने बता देए ठीक है यानि टाइप सॉफ टाइप समने सीख लिए ठीक है तो इस वीडियो में इतना ही रखंगा इसके आगे की जो विदियां है अगले वीडियो में डिस्कस करूंगा तब तक आप इस वीडियो में बताए गई केमेंट करके पहुंचे वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्वाद चनल और सब्सक्राइब करें ताकि आपको आनारी नोटिफिकेशन टाइम पर मिलती रहे थेंक यू वेरी मुच फॉर वाचिंग दे वीडियो